New rules applicable from first July 2022। दोस्तों एक जुलाई से काफ़ी सारे रूल चेंज होने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने की पेनल्टी के बारे में। जैसे कि आपको पता है, एक अप्रैल 2018 के बाद में ही Income tax डिपार्टमेंट ने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करना कंपलसरी कर दिया था और ये लो जो लिंकेज है 31 मार्च 2022 तक आप बिना किसी चार्ज के फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते थे, क्योंकि Income tax डिपार्टमेंट ने 9-10 बार इस डेट को बढ़ाया था और उसके बाद में 1 अप्रैल से 30 जून तक इसकी जो डेट, जो लेट फीस है वो पाँच सौ रुपये रखी थी। लेकिन ध्यान रहे, अप्रैल और जो मई का महीना था, इस इन दो महीनों में आपका ये पोर्टल है Income tax का चला नहीं था और सिर्फ एक ही महीना दिया गया था पाँच सौ रुपये की लेट फीस के साथ में। और उसके बाद में अगर ये डेट नहीं बढ़ाई जाती है Income tax के द्वारा जो डेट को लिंक करने की पाँच सौ रुपये वाली, तो एक जुलाई से आपको एक हज़ार रुपये जो है लेट फीस देनी पड़ेगी। उसके बाद आप अपना पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं। आपका पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक है या नहीं है, आप अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से कैसे लिंक कर सकते हैं और किन किन लोगों को पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक करने की आवश्यकता नहीं है, इन तीनों की वीडियो हमने जो है उनका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पे दे दिया है। इसके बारे में बात करते हैं दोस्तों, tds के दो नए सेक्शन आए हैं एक जुलाई से। सबसे पहले हम बात करेंगे सेक्शन 194R की, जो कि बोलता है tds ऑन परक्यूजिट्स। परक्यूजिट दोस्तों, किसी व्यक्ति को कोई चीज़ मिलती है, कुछ गिफ्ट मिलता है, उसे परक्यूजिट बोलते हैं। तो बेनिफिट ऑफ परक्यूजिट कोई भी व्यक्ति को अगर मिलता है, वो रेजिडेंट पर्सन है। अगर कोई रेजिडेंट रेजिडेंट व्यक्ति को कोई कैश या काइंड के अंदर किसी बिजनेस एंटरप्राइज से कोई अमाउंट मिलती है, कोई पैसा मिलता है, कोई गिफ्ट मिलता है और उस गिफ्ट की अमाउंट, एग्रीगेट अमाउंट पूरे साल के अंदर बीस लाख बीस हज़ार रुपये से सॉरी ज़्यादा है, तो दस परसेंट tds आपका काटा जाएगा। एक एग्जांपल मैं दे दूं, जैसे डॉक्टर्स लोग होते हैं तो वो क्या करते हैं, किसी की उनकी जो मेडिकल कंपनी का कोई प्रोडक्ट बेचने के लिए उन्हें कुछ गिफ्ट दिया जाता है, अगर वो बीस हज़ार रुपये से ज़्यादा हो गया तो आपका बीस पर दस परसेंट tds कटेगा। इसके अलावा कई बार सोशल मीडिया के अंदर इन्फ्लुएंसर होते हैं, कोई यूट्यूबर्स होते हैं, तो उनको किसी प्रोडक्ट को उनका जो है एडवर्टाइज़ करने के लिए वो प्रोडक्ट दे दिया जाता है फ्री ऑफ कॉस्ट में। अगर वो बीस हज़ार से ज़्यादा है तो दस परसेंट tds कटेगा। इसका मतलब यह है कि उस चीज़ को, उस परक्यूजिट को आपको अपनी इनकम में लेना पड़ेगा। ये परक्यूजिट दोस्तों इस tds को कौन काटेगा? इंडिविजुअल एचयूएफ है, जो बिजनेस एंटरप्राइज है, मीन्स जिनकी Income tax में पिछले साल ऑडिट हुई है, जिनकी सेल एक करोड़ से ज़्यादा है या सर्विस है, रिसिप्ट है वो पचास लाख से ज़्यादा है, तो वो लोग जो है दस परसेंट tds काटने के बाद में उस परक्यूजिट की अमाउंट को उस व्यक्ति को दे देंगे। इसी के साथ में सेक्शन 194S आ गया था, वो भी एक जुलाई से एप्लीकेबल हो रहा है। वर्चुअल करेंसी दोस्तों, क्रिप्टो करेंसी एनएफटी, काफ़ी सारे ये जो वर्ड्स हैं ये चल रहे थे हमारे जिहान में, बहुत सारे लोग हैं जो इसमें ट्रेडिंग कर रहे थे, बहुत सारे लोगों ने पैसा भी कमाया है, लेकिन Income Tax डिपार्टमेंट इसके ऊपर सख्त होता जा रहा है। अगर आप tds को ट्रांसफ़र, अगर आप वर्चुअल डिजिटल एसेट दोस्तों वीडीएस, वीडीए को ट्रांसफ़र करते हो, एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को देता है तो उसको एक परसेंट tds काट के उसको पेमेंट करनी पड़ेगी, इरिस्पेक्टिव ऑफ द गेन और लॉस। उस व्यक्ति को नुकसान हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है क्रिप्टो से, उसका कोई लेना देना नहीं है। जो सेलर होगा, जो बेच रहा है tds को, तो वो अमाउंट जब उसको देगा तो एक परसेंट tds काटने के बाद ही वो अमाउंट है आगे दी जाएगी, ताकि Income Tax डिपार्टमेंट को पता चल जाए कि इस व्यक्ति ने इतने रुपए के जो है क्रिप्टो का लेन देन किया है। इसके बाद में टैक्स ऑन क्रिप्टो, इस बार बजट में भी ये जो है अनाउंसमेंट कर दी गई थी कि एक अप्रैल 2022 के बाद में आप क्रिप्टो करेंसी पर जो भी ट्रांजैक्शन करेंगे, जो भी लेन देन करेंगे, जो उस पर कमाई होगी, उस पर आपको फ्लैट थर्टी परसेंट टैक्स देना है। और इसमें अगर किसी क्रिप्टो में आपको नुकसान भी हो गया है तो वो नुकसान को इस प्रॉफिट से एडजस्ट नहीं किया जाएगा। मान लो आपको एक बार तो क्रिप्टो के अंदर एक लाख का प्रॉफिट हुआ और एक बार पचास हज़ार रुपये का नुकसान भी हुआ, लॉस हुआ, तो आपको जो लॉस है उसकी भरपाई इस प्रॉफिट से नहीं होगी। इस प्रॉफिट पर आपको फ्लैट तीस परसेंट का टैक्स है वो ले लिया जाएगा। तो ये रूल भी आपका एक अप्रैल 2022 से एप्लीकेबल हो गया है। एक जुलाई के बाद में दोस्तों होम लोन, आपको पता होगा रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट दो तरह की इंटरेस्ट की रेट होती है। जब आरबीआई बैंकों को लोन देता है तो जिस रेट पर वो लोन देता है उसे रेपो रेट कहते हैं। ये रेपो रेट टाइम टाइम पर घटती बढ़ती रहती है महंगाई को कंट्रोल में करने के लिए। तो रेपो रेट है जब बढ़ गई थी तो रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बढ़ा दिया गया था बैंकों के द्वारा। अब आप अगले महीने से एक जुलाई से अगर आप अपना होम लोन चुकाते हो तो आपको पॉइंट फाइव परसेंट ज़्यादा ब्याज देना पड़ेगा। ये अमाउंट है जो ब्याज की रेट है आपको पता है चेंज होती रहती है। मान लो पहले सात परसेंट ब्याज देना पड़ता था तो अब आपको साढ़े सात परसेंट ब्याज देना पड़ेगा। तो बट ऑब्वियस सी बात है आपकी किस्त थोड़ी सी बढ़ जाएगी और आपको महंगाई की मार पड़ जाएगी। इसके बाद जो लोग शेयर मार्केट के अंदर ट्रांजेक्शन करते हैं, लेन देन करते हैं, उनका अकाउंट होता है, या तो डीमेट अकाउंट होता है या ट्रेडिंग अकाउंट होता है। पहले क्या होता था दोस्तों, ऑफलाइन आपके अकाउंट खुलते थे तो उसके अंदर क्या है, कई बार केवाईसी होती थी, कई बार नहीं होती थी। तो अब अगर आपका डीमेट अकाउंट ट्रेडिंग अकाउंट है और वो केवाईसी आपने नहीं की हुई है तो आपको केवाईसी ज़रूर कर लेनी है, जिसके अंदर आपका नाम, PAN number, date of birth, mobile number, ये सब चीज़ें आपको अपडेट करनी है। अदरवाइज आपका जो अकाउंट है डीमेट वो रोक दिया जाएगा, अब होल्ड पर डाल दिया जाएगा। इसके बाद में आईईसी होता है, इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट कोड भी बोलते हैं, सर्टिफिकेट भी बोलते हैं, लाइसेंस भी बोलते हैं। अगर कोई व्यक्ति विदेश से, आउट ऑफ इंडिया से कोई सेल या सर्विस करना चाहता है, कोई माल भेजना चाहता है या माल मंगवाना चाहता है, तो उसको इस सर्टिफिकेट का होना बहुत ही ज़रूरी है। importExportCode अगर आपके पास नहीं है, आप बनवाना चाहते हैं तो उसकी भी वीडियो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है कि आप अपना importExportCode खुद कैसे बना सकते हैं। अगर आपने बना रखा है तो आपको हर साल इसको अपडेट करना पड़ता है, वैलिडेट करना पड़ता है। जहाँ पे आपने बनवाया था वहीं पे लॉगिन करके आप इसको ईजिली अपडेट कर सकते हैं। तीस जून से पहले पहले आपको ये अपडेट करना है। अप्रैल, मई, जून तीन महीने का टाइम आपके पास होता है। किसी भी तरह का कोई चार्ज नहीं लगेगा आपको।
अगर आप इसे अपडेट नहीं करते हैं तो डीएक्टिवेट हो जाएगा और बाद में इसको एक्टिवेट आप करवा सकते हैं, लेकिन आप इस दिक्कत में ना पड़ें, इससे अच्छा आपका importExportCode है पहले से ही अपडेट करवा लें। इसके बाद में म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट के बारे में दोस्तों एक अप्रैल से एक नया रूल आया था, वो भी मैं यहाँ पे इंक्लूड कर देता हूँ। अगर आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो पहले cash, DD, NEFT, RTGS, cheque से आप यूज़ कर सकते थे, लेकिन अब एक अप्रैल के बाद में दोस्तों सिर्फ दो ही तरह से आप इसको या यूपीआई के माध्यम से या नेट बैंकिंग के माध्यम से ही सिर्फ आप म्यूचुअल फंड में आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद में पोस्ट ऑफिस रिलेटेड एक और जो नया रूल आया था, ये भी एक अप्रैल 2022 से एप्लीकेबल था। अगर आप पोस्ट ऑफिस में किसी तरह की कोई सर्विस लेते हैं, वहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं, वहाँ पे कोई एफडी खुलवाते हैं, आरडी का खाता जो होता है आप हर महीने मंथली इंस्टॉलमेंट स्कीम के अंदर आप पैसा लगाते हैं, तो उनका जो पे आउट होगा दोस्तों, उस पर जो कमाई होती है आपकी, वो आपको पहले कैश में आप निकाल सकते थे या इसी के अंदर ही ऐड हो जाती थी। लेकिन एक अप्रैल 2022 के बाद में वो आपका जो पे आउट होगा वो आपको सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाएगा, तो आपको अपना सेविंग अकाउंट है वो भी खुलवाना ज़रूरी हो जाएगा। इसके बाद में डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड आपको पता है आरबीआई काफ़ी स्ट्रिक्ट रूल है बनाती रहती है। क्रेडिट कार्ड कंपनियां मनमानी कर रही थी अपनी, तो विदाउट परमिशन है आपको कार्ड इशू नहीं हो सकता है। सबसे पहले तो आपसे ओटीपी वगैरह लिया जाएगा और उसके बाद ही कार्ड इशू होगा। कार्ड की लिमिट है वो भी आपकी नहीं बढ़ा सकते हैं विदाउट परमिशन की। कई बार आप अच्छे से उस कार्ड का पेमेंट करते रहते हैं तो एक लाख की लिमिट को दो लाख भी कर देते हैं, तीन लाख भी कर देते हैं, तो वो अपने आप नहीं कर सकेंगे। और कोई भी एड ऑन सर्विस है आपकी परमिशन के बिना नहीं दी जा सकती है। डेबिट कार्ड कंपलसरी नहीं है नई नए अकाउंट के साथ में। कई बार आप एक नया अकाउंट खोलते हैं, बैंक में जाते हैं तो आपका एटीएम कार्ड वो जल्दी से वो कंपलसरीली टिक लगा देते हैं। ऐसा नहीं है, आपको डेबिट कार्ड चाहिए तभी लें, अदरवाइज आपको कोई कंपलसरी नहीं है। अगर आपने क्रेडिट कार्ड बनवा रखा है और आप बंद करवाना चाहते हैं, आप ज़्यादा क्रेडिट कार्ड ना यूज़ करें, तीन चार पाँच लोग पाँच पाँच क्रेडिट कार्ड रखते हैं। अगर आप अपना क्रेडिट कार्ड बंद करना चाहते हैं और आज आपने एप्लीकेशन दी है तो उस एप्लीकेशन के with in seven working days, सात दिनों के अंदर अंदर उसको क्लोजिंग बंद करना पड़ेगा क्रेडिट कार्ड को। अगर ऐसा नहीं होता है तो आपको पाँच सौ रुपये डेली के हिसाब से वो क्रेडिट कार्ड वाली कंपनी है वो आपको जो है भुगतान करेगी। इसके बाद में ITRu, ये मुझे लगता है यू टर्न ले लिया है गवर्नमेंट ने। पिछले ही बजट में जो Income Tax डिपार्टमेंट ने ITRu की नई फैसिलिटी दी गई थी, जिसे कि अपडेटेड रिटर्न बोलते हैं। पिछले दो सालों की रिटर्न अगर आप अपनी नहीं भर पाए हो या उसको चेंज करना चाहते हो, अपडेट करना चाहते हो तो आप भर सकते हो। ITRu जिसे बोलते हैं, असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस और इक्कीस बाईस की थी, लेकिन अभी तक Income Tax डिपार्टमेंट ने इसे स्टार्ट नहीं की है। दोस्तों फरवरी के अंदर जो बजट आया था तब ये अनाउंस किया गया था। फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून पाँच महीने जा चुके हैं, लेकिन इसका कोई अता पता नहीं है। पोर्टल पर अभी ITRu नहीं आई है। और एक बात, ये ITR जो यू है वो सिर्फ और सिर्फ उसी केस में भर सकते हो जहाँ पर गवर्नमेंट को बेनिफिट हो रहा हो।
कई बार कुछ लोग रिटर्न भरना भूल जाते हैं, उनका tds कटा होता है, उस tds को आप रिफंड नहीं ले सकते हैं। अगर आपका tds टैक्स लाइबिलिटी बन रही है, आप नील की रिटर्न नहीं भर सकते हैं ITRu के अंतर्गत। मतलब जहां पर गवर्नमेंट को बेनिफिट है वहीं पर ही आप ITRu है भर सकते हैं। आशा करता हूं मैंने आपको जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन थी वो देने की कोशिश की है। वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके हमारा हौसला बढ़ा दें। थैंक यू सो मच दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।